हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जानेंगे biological classification के बारे में। बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करना फिर क्यों जरूरी है? इसलिए जरूरी है क्योंकि इतने सारे ऑर्गेनिजम्स को एक साथ याद रखना बहुत मुश्किल टास्क है और over the period of time नए नए स्पीसीज हम क्या कर रहे हैं, डिस्कवर करते चले जा रहे हैं। इसके लिए बहुत जरूरी है कि इन्हें एक स्पेसिफिक ग्रुप में डाल दिया जाए ताकि इनकी स्टडी करना बहुत आसान हो जाए। आप देख ही रहे हो इस पर्टिकुलर फोटोग्राफ में कि कितनी बायोडाइवर्सिटी है सिर्फ इस इंडिया में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में। तो इसके रिस्पेक्ट में अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपनी थ्योरी दी कि भाई classification करना है तो तीन पार्ट में कर लेते हैं, पानी में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स, हवा में रहने वाले और वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो लैंड पे रहते हैं। कितना आसान है, लेकिन नहीं, गड़बड़ हो गई। इसके बाद अलग-अलग तरीके के एनिमल्स निकल के आए, ऑर्गेनिजम्स निकल के आए जो पानी में भी रहते थे और लैंड में भी रहते थे, जैसे कि फ्रॉग एग्जांपल ले लो, है ना। तो इसके बाद ये classification तो गड़बड़ हो गई। साइंटिस्ट ने सोचा कि चलो नए तरीके के और ऑर्गेनिजम्स डिस्कवर हो रहे हैं, जैसे कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, अब इनको कहाँ रखें ये समझ में नहीं आया। इसके बाद फंगस जैसे ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद नहीं बनाते उन्हें कहाँ रखें। तो इस तरह से एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम है आर एच विटेकर। इन्होंने 1969 में classification करी ऑर्गेनिजम्स की पांच किंगडम्स में। वो किंगडम कौन-कौन से थे? सबसे पहला किंगडम है मोनेरा, जिसमें उन्होंने रखा है bacteria को। दूसरा ग्रुप उन्होंने बोला प्रोटिस्टा, इसमें रखे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स को, और ये वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे जो यूकैरियोटिक सेल थे। यूकैरियोटिक सेल क्या होती है, प्रोकैरियोटिक सेल क्या होती है, ये मैं मान के चल रहा हूं कि आपको थोड़ा बहुत आता होगा, नहीं तो फिर इस पर कोई इंटरेस्टिंग वीडियो आगे बनाएंगे। तीसरा फंगस। फंगस तो आपको पता है, फंगस अलग-अलग जगह हम देखते हैं कहीं ना कहीं इंफेक्शन भी कॉज करती है, तो कभी-कभी फंगस खाई भी जाती है। बिल्कुल हाँ, आप मशरूम तो खाते ही हैं, मैं आगे बताऊंगा। इसके बाद प्लांट और एनिमल, ये classification करके उन्होंने पांच किंगडम्स में, ग्रुप्स में ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करने की कोशिश करी। तो classification का तरीका क्या है मैं अभी बता देता हूं कि सेल टाइप कैसी है, प्रोकैरियोटिक है या यूकैरियोटिक, उसमें एडवांस न्यूक्लियस है या प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ न्यूक्लियस है, खाना कैसा खाते हैं, न्यूट्रिशन क्या है इन ऑर्गेनिजम्स का। इस तरीके के लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात करें तो उनका साइज क्या है, उनकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है सेल की, या फिर वो खाना बना सकते हैं अपना या नहीं बना सकते, उनके अंदर उनकी सेल वॉल कैसी है, होती भी है या नहीं होती, इन सब क्राइटेरिया पर उन्होंने five kingdom classification दी। लेकिन फिर साइंटिस्ट आए जिनका नाम है कार्ल वूज। कार्ल वूज ने कहा कि नहीं, ये तो बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि एक तरीके के ऑर्गेनिजम्स और भी हैं जिन्हें हम कहते हैं आरके ऑर्गेनिजम्स।
ये वो तरीके के microorganisms हैं, bacteria हैं जो एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में रहते हैं और इन्होंने स्टडी किया राइबोसोमल स्ट्रक्चर को। ये आपको अगर नहीं भी पता तो बता देते हैं, जेनेटिक मटेरियल के रिस्पेक्ट में राइबोन्यूक्लिक एसिड्स होते हैं, ribosomal RNA that is a type of the ribosomes, उसके बेसिस पर उन्होंने ये स्टडी करी। आर्के bacteria आप ऐसे समझ लीजिए एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स और bacteria को इन्होंने अलग कर दिया। इस तरीके से तीन इन्होंने डोमेन निकाले। मैं क्या वर्ड यूज कर रहा हूं, डोमेन। इसमें पहला डोमेन था आरके जो मैंने लिख दिया है, दूसरा डोमेन इन्होंने रखा bacteria का, और तीसरा डोमेन इन्होंने निकाला यूकैरियोटा। यूकैरियोटा का मतलब यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स को इस ग्रुप में डाल देंगे। अब इस तरीके से इन्होंने सिक्स किंगडम classification दे दी और मोनेरा को दो पार्ट में फर्दर डिवाइड कर दिया, यू bacteria और आरके bacteria. आरके bacteria में एक्सट्रीम हॉट एनवायरनमेंट में रहने वाले bacteria थर्मोफिल्स बोले जाते हैं, मीथेन गैस में जो सर्वाइव करते हैं वो मिथेनोफिल्स होते हैं, और एक्सट्रीम सेलाइन कंडीशंस में जो रहते हैं उन्हें हम कहते हैं हेलोफिल्स। फिर आते हैं हम एक एक ग्रुप की classification में, जैसे कि मोनेरा। मोनेरा bacteria के रिस्पेक्ट में अगर यू bacteria की बात करूं तो इस तरीके के microorganisms आपने जरूर फोटोग्राफ में कहीं ना कहीं देखे होंगे। कुछ bacteria के एग्जाम्पल भी ले लेते हैं यहाँ पर, जैसे टीबी, ट्यूबरकुलोसिस कॉज करने वाला जो bacteria होता है उसे हम कहते हैं माइकोबैक्टीरियम। माइकोबैक्टीरियम ये bacteria से होने वाली एक डिजीज है। इसके अलावा जो और भी एग्जाम्पल्स अगर हम देखें, टाइफाइड आपने सुना ही होगा, लोगों को टाइफाइड हो जाता है, वो भी bacteria से होता है, दैट इज साल्मोनेला नाम के bacteria से, साल्मोनेला टाइफी। तो ऐसे करके बहुत अलग-अलग तरीके के bacteria हैं। कुछ bacteria तो हमारे दोस्त भी हैं एक तरीके से, क्योंकि जैसे दही बन जाता है मिल्क से, उसे हम कहते हैं लैक्टोबैसिलस। बैसिलस एक शेप होती है, रॉड शेप जो होती है bacteria की, उसके बेसिस पर डिवीजन होता है। जैसे बैसिलस बोला मैंने तो रॉड शेप bacteria, कोकस बोला मैंने, कोकस तो स्फेरिकल bacteria, ये देखो ये छोटे-छोटे स्फेरिकल bacteria है, कोकस शेप्ड। तो ऐसे ही लैक्टोबैसिलस एक रॉड शेप bacteria है और हमारी मदद करता है। तो ऐसे में हम बोल सकते हैं कि ये microorganisms bacteria वगैरह हमारे दोस्त भी हैं और हमारे दुश्मन भी है कहीं ना कहीं। इसके बाद जो ग्रुप आता है वो आता है प्रोटिस्टा का। ये भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, लेकिन ये यूकैरियोटिक सेल है। यूकैरियोटिक सेल का मतलब इनका न्यूक्लियस बहुत एडवांस्ड है और बहुत अच्छे-अच्छे ऑर्गेनल्स इनमें होंगे जो bacteria की सेल में नहीं होते। जैसे कि सर एग्जांपल लिखें तो ये एग्जांपल है यूग्लीना का, ये एग्जांपल है अमीबा का। आपने अमीबा देखा होगा, इसकी कोई शेप ही नहीं होती और ये फ्रेश वाटर में रहता है। ये पैरामीशियम का एग्जांपल है, पैरामीशियम।
इसके अलावा ऊपर वाला जो एग्जांपल है वो क्लेमाइडोमोनास का है, ये यूनिसेलुलर एल्गी है एक तरीके से, ये फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है ऑर्गेनिज्म। सोचो पानी में इतने छोटे-छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स, कितनी ज्यादा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी हमारे है। microscopic organism एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म कैपेसिटी रखता है अपना खाना खुद बनाने की, तो ये heterotrophic mode of nutrition show कर सकते हैं, फोटोट्रॉफिक शो कर सकते हैं, और दोनों के रिस्पेक्ट में बोलो तो मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी हो सकता है। इसके बाद जो ग्रुप आता है वो है फंगस का। फंगस तो आप जानते ही हैं किस तरीके से कभी खाने में हमारे फंगस लग जाती है। ये ब्रेड मोल्ड का एग्जांपल मैं लिख रहा हूं यहां पर। ब्रेड मोल्ड जो कभी कभार ह्यूमिडिटी में अगर ब्रेड को आप बाहर रख दें बारिश के मौसम में तो ग्रीन कलर की ऐसी ब्रेड हो जाती है, और उस पर ग्रो होने वाला जो ऑर्गेनिज्म है दैट इज राइजोपस। ये बात आपको नहीं पता होगी, राइजोपस नाम का एक फंगस होता है जो इस तरीके से कॉलोनी फॉर्म में यहां ग्रो करता है और उसके छोटे-छोटे स्पोर्स होते हैं, ये स्पोर्स फैलते हैं हवा में और जहां भी सुटेबल एनवायरनमेंट मिलता है यहां पर वो फिर ग्रो कर जाते हैं। इस तरीके के ये स्ट्रक्चर को अगर हम देखें कभी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से तो ऐसा दिखता है हमें ये स्ट्रक्चर। वहीं आपने रिसेंटली कोरोना virus के टाइम पे ब्लैक फंगस भी सुना होगा। ब्लैक फंगस क्या था? वो भी एक इसी तरीके के स्पोर्स थे जो स्प्रेड करते थे एक जगह से दूसरी जगह, और जिस भी इंडिविजुअल में इम्यून सिस्टम वीक होता था तो ये स्पोर्स वहां पर उसको इंफेक्शन कॉज करते थे। ब्लैक फंगस ऐसा नहीं है कि कोरोना की वजह से ही हुआ, ब्लैक फंगस तो ऑलरेडी स्पोर्स हवा में होते हैं, लेकिन जिनकी इम्यूनिटी वीक है उन्हीं को इंपैक्ट करते हैं। दूसरा एग्जांपल मैं मशरूम का बताऊं। मशरूम खाने में कुछ लोगों को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ध्यान से, क्योंकि हर तरीके का मशरूम खाया नहीं जाता। कुछ ऐसे मशरूम भी होते हैं जो पॉइजनस होते हैं। पॉइजनस मशरूम की कैरेक्टरिस्टिक देखो, इस तरीके का स्ट्रक्चर जब होता है और वो पिंक कलर के अगर हैं तो जनरली वो नहीं खाए जाते। ये वो मशरूम्स हैं जो हम खाते हैं, button mushroom, morel mushroom, portobello mushroom, इस तरीके के मशरूम्स हम खाते हैं। तो प्लीज इस बात का ध्यान रखिए। बाकी मशरूम का साइंटिफिक नेम एगैरिकस है। आपने सोचा भी नहीं होगा इसे इतने कॉम्प्लिकेटेड नाम से बुलाते हैं साइंटिफिक वर्ल्ड में, एगैरिकस। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद आता है एक एग्जांपल और जो फंगस कैटेगरी में है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है पेनिसिलियम। पेनिसिलियम नाम का इस तरीके का जो फंगस होता है, आप देखिए ऐसे तो दिखने में माइक्रोस्कोप में देखें तो ऐसा दिखता है, वरना अगर आप ऊपर से देखेंगे तो इस तरीके से हमारे खाने में या इस तरीके से पेट्री डिश में वो हमें दिख सकता है। पेनिसिलियम बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल है क्योंकि इस पेनिसिलियम से ही पेनिसिलिन, पेनिसिलिन नाम की एंटीबायोटिक निकली थी, डिस्कवर करी थी, और वो एंटीबायोटिक वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर चुकी है। इसे हम वंडर ड्रग भी कहते हैं।
वंडर ड्रग। बहुत सारी ऐसी डिजीजेस थी, बैक्टीरियल डिजीजेस थी जो सोल्जर्स को हो जाती थी वर्ल्ड वॉर के टाइम पर, और पेनिसिलिन की हेल्प से वो क्योर कर जाते थे। इस तरीके के आर्टिकल्स भी अखबारों में बहुत छपे हैं कि कैसे पेनिसिलिन ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है वर्ल्ड वॉर के टाइम पर, और यूएस जैसी कंट्रीज या फिर बाकी डेवलप्ड कंट्रीज को कैसे पेनिसिलिन ने बहुत से सोल्जर्स को बचाया है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आते हैं प्लांट जैसे किंगडम पर। प्लांटे किंगडम, प्लांट्स किंगडम नहीं है, प्लांटे इज द किंगडम. और इस किंगडम के अंदर सोचो कितनी वैरायटी होगी। अगर मैं इसे डिटेल में पढ़ाने बैठ जाऊं तो घंटे निकल सकते हैं। क्लास 11th में तो वैसे ये चैप्टर भी है अलग से, और क्लास 9th में भी इसको शॉर्ट में एक्सप्लेन किया गया है। एक तरफ आप देखो माइक्रोस्कोपिक छोटे-छोटे पेड़ों के ऊपर हरे-हरे कलर के दिखने वाले ऑर्गेनिजम्स, वो भी प्लांट ग्रुप में आते हैं। वहीं ये लंबे-लंबे ट्रीज जो इतने मीटर लंबे होते हैं, वो भी कैटेगरी कौन सी में आते हैं? प्लांट। तो देखो ये जो छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं, इन्हें हम फर्दर डिवाइड करें अगर प्लांट को डिविजन्स में, तो थैलोफाइटा एल्गे नाम का ग्रुप आता है जो प्लांटे ग्रुप में होता है, और प्लांट की कैरेक्टरिस्टिक्स तो आपको पता ही है, वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं। इसके बाद मॉसेस देखिए, मॉसेस ये ब्रायोफाइट्स कैटेगरी में आते हैं और ये छोटे-छोटे घास जैसे दिखते हैं वैसे तो, लेकिन होते ये सिंपल ऑर्गेनिजम्स हैं। और फिर फर्न्स, फर्न्स किस कैटेगरी में आते हैं? टेरिडोफाइट्स कैटेगरी में आते हैं। ऐसे प्लांट्स आपने जरूर देखे होंगे आसपास अपने, देखिए एक बार पक्का ग्रीनरी देखेंगे तो ऐसे प्लांट्स फर्न्स आपको जरूर दिखेंगे। फिर घूमने जाते हैं जब पहाड़ों पे तो लंबे लंबे पेड़ दिखते हैं हमें, कॉनिफर्स, सिडार, डेसिडुअस प्लांट्स, ऐसे कितने सारे प्लांट्स लंबे लंबे हमें दिखते हैं और उनमें कोन्स भी दिखते हैं। ये कोन्स कभी-कभी हमें जमीन पे पड़े हुए दिखते हैं या पेड़ों पे लगे हुए दिखते हैं और फिर हम इसको घर लेकर आते हैं। इस पर लोग बहुत से पेंटिंग्स भी करते हैं। एक्चुअली में जिम्नोस्पर्म्स बोलते हैं इनको, इन ग्रुप को क्या बोलते हैं? जिम्नोस्पर्म्स। बाकी कैरेक्टरिस्टिक्स हम फिर कभी किसी लेक्चर में डिस्कस करेंगे, लेकिन एक इंपॉर्टेंट कैटेगरी है जिसे हम कहते हैं फ्लावरिंग प्लांट्स। अब प्लांट्स में फ्लावरिंग भी होती है, जबकि आप पक्का इन प्लांट्स को देखेंगे, बड़े-बड़े ट्रीज को देखेंगे तो यहां फ्लावरिंग नहीं दिखेगी। ये फ्लावरिंग हमें कितनी सुंदर लगती है, हम कितना खुश होते हैं इन फ्लावरिंग प्लांट्स को देख के। तो आज मैं आपको बता रहा हूं एंजियोस्पर्म्स। एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं इस कैटेगरी को ऑर्गेनिजम्स की, प्लांट्स की, जो फ्लावरिंग कर सकते हैं। अलग-अलग तरीके की देखो फ्लावरिंग होती है, लेकिन फ्लावर के पार्ट्स कभी सोचे आपने क्या होते हैं? एक तो पेटल्स, ये तो सबको दिखता ही है जिसे देख के हम खुशी मनाते हैं, लेकिन उसके नीचे ग्रीन कलर का जो स्ट्रक्चर है उसे हम कहते हैं सेपल्स। पेटल्स और सेपल्स के अलावा रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी होते हैं, या male and female. Male reproductive organ को स्टेमन बोलते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को पिस्टल बोलते हैं। इसकी फर्दर classification देखो तो पक्का आपने किसी फ्लावर में इस तरीके का स्ट्रक्चर देखा होगा जिसमें आगे ऐसे बना हुआ होता है, आगे का स्ट्रक्चर को एंथर और पीछे फिलामेंट, वहीं ovary, style and stigma female reproductive part pistil बोला जाता है। ये मैंने यहां पर शॉर्ट में आपको बताया एक फ्लावर के अंदर के पार्ट्स, उसके कंपोनेंट्स। ये एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है जिसमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स दोनों ही होते हैं।
लास्ट कैटेगरी आती है ग्रुप की एनिमेलिया। एनिमेलिया अपने आप में किंगडम है और एनिमल्स में आप जानते हैं कि हर तरीके का एनिमल, चाहे एक हाथी हो, चाहे एक फ्रॉग हो, चाहे एक मगरमच्छ दिख रहा है यहाँ पर, या इस तरीके का ऑर्गेनिज्म दिख रहा है स्पॉन्जेस एंड ऑल, ये भी सब एनिमल ग्रुप में आते हैं। इस फोटोग्राफ में अगर मैं आपको दिखाऊं तो अच्छे से देखिए, यहाँ पर एक पैरट भी है, यहाँ पर एक स्पाइडर भी है, एक ऑक्टोपस भी है और एक मोलस्क या फिर एक प्रॉन, इस तरीके के ऑर्गेनिजम्स यहां पर दिख रहे हैं। हम कैटेगराइज कर सकते हैं इसको दो पार्ट में, जो कॉर्डेट्स हैं या नॉन कॉर्डेट्स। कॉर्डेट्स में आ जाते हैं मछलियां या फिर कहीं ना कहीं, अ, अ, birds, reptiles, frogs, amphibians, mammals, इन सबको हम कॉर्डेट्स कैटेगरी में रखते हैं। और नॉन कॉर्डेट्स में वो ऑर्गेनिजम्स आते हैं, इंसेक्ट्स आ जाते हैं या फिर इसमें आर्थ्रोपॉड जिसे हम कहते हैं, एनालिडा अर्थवॉर्म आ जाता है इसमें, इकाइनोडर्म बोले तो स्टार फिश आ जाती है। ये सारे ग्रुप्स ऐसे हैं जो कि इनवर्टिब्रेट्स कैटेगरी में आते हैं, जिनका वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता। तो आई होप आपने five kingdom classification, six kingdom classification, इस तरीके की biological classification को समझा। हमारे चैनल abeta को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इस तरीके की वीडियोस हम शॉर्ट में बिल्कुल नॉलेजेबल वीडियोस आपके साथ शेयर करते रहेंगे। Thank you so much students.